नमस्कार, आप देख रहे हैं The News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। Congress महासचिव प्रियंका गांधी की मुश्किलें बढ़ गई हैं। आपको बता दें कि BJP की एक प्रतिनिधि मंडल चुनाव आयोग पहुँची थी आज, जहाँ चुनाव आयोग से BJP ने यह शिकायत की है कि प्रियंका गांधी ने यहां धर्म के आधार पर चुनाव प्रचार प्रसार किया, ये आईपीसी की और आरपी धारा के खिलाफ है और इसी वजह से इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। क्या चुनाव आयोग के प्रियंका गांधी ऊपर है? क्या चुनाव आयोग के द्वारा जो नियमों का उल्लंघन नहीं करना है वो Congress करती है? दर्शकों, बहुत बड़ी खबर आपको बता दें, इसमें कैबिनेट मिनिस्टर अर्जुन राम मेघवाल थे, इसके साथ हरदीप सिंह पुरी थे, वो भी कैबिनेट मिनिस्टर के साथ BJP सांसद अनिल बलूनी थे और BJP नेता ओम पाठक जी थे। इन चारों ने चुनाव आयोग पहुंचकर शिकायत की है और कह दिया कि तो प्रियंका गांधी ने उन्नीस सौ इक्यावन के तहत आईपीसी की धाराओं का उल्लंघन किया है और यही वजह है प्रियंका गांधी के खिलाफ शिकायत दर्ज होनी चाहिए और इसी को लेकर भाजपा का एक प्रतिनिधिमंडल चुनाव आयोग पहुँच गया था। अब चलिए पूरी खबर जान लीजिए। दर्शकों, आपको बता दें, दौसा में प्रियंका गांधी ने यह कहा था कि प्रधानमंत्री जब मंदिर दर्शन पर जाते हैं तो प्रधानमंत्री के द्वारा जो लिफाफे थे उसमें इक्कीस रुपए पाया गया था और BJP के शिकायत पत्र के अनुसार प्रियंका ने कहा था कि ये मैंने टीवी पर देखा था, मैं इसको लेकर कंफर्म नहीं हूं लेकिन टीवी पर देखा था। तो प्रियंका गांधी ने ये बातें कही है दौसा में और आपको बता दें इसी पर भाजपा भड़क गई और कहा कि धार्मिक प्रचार प्रसार करने का इनके ऊपर नियम का उल्लंघन करना और इसी पर शिकायत दर्ज करना चाहिए, क्योंकि आप धार्मिक मसलों के साथ चुनाव प्रचार नहीं कर सकते। प्रियंका गांधी ने क्या किया दर्शकों? प्रियंका गांधी ने प्रधानमंत्री की व्यक्तिगत आस्थाओं का उल्लेख किया कि आप देखिए, आप मंदिर में जाते हैं तो क्या मतलब है कि आप कितने पैसे दे रहे हैं, वो तो एक आस्था की बात होती है। तो यहाँ पर प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री उस हिसाब से नहीं, वो अपने व्यक्तिगत आस्था से भी उतने पैसे दे सकते हैं। पहले तो देखिए ये बात कंफर्म नहीं है कि प्रधानमंत्री ने इक्कीस रुपया दिया है, लेकिन अगर इक्कीस रुपया दिए हैं तो मैं आपको समझा रही हूँ इस खबर में क्या सच्चाई है। इस खबर में यह है कि चाहे कोई कितने भी पैसे दे, ये उसका व्यक्तिगत उल्लेख है धार्मिक आस्थाओं का। तो प्रियंका गांधी ने उसके खिलाफ जाकर ये बातें कही है कि मैंने सुना है कि प्रधानमंत्री मंदिर जाते हैं तो इक्कीस रुपया देते हैं, वैसी BJP है। BJP का लिफाफा बड़ा होता है लेकिन BJP की सच्चाई छोटी होती है, BJP हमेशा झूठ बोलती है और यही कह दिया प्रियंका गांधी। और देखिए फंस गई है प्रियंका गांधी और अर्जुन राम मेघवाल ने तो कड़ी प्रतिक्रिया दी प्रियंका गांधी के ऊपर कि क्या ये धार्मिक संहिता के ऊपर है, आचार संहिता के, चुनाव आयोग से उसके खिलाफ कार्रवाई करने की हम मांग करते हैं। धार्मिक भावनाओं से प्रचार नहीं, यह दुष्प्रचार है। ये कहा है अर्जुन राम मेघवाल ने, कैबिनेट मिनिस्टर, उन्होंने कहा है कि धार्मिक प्रचार से कोई प्रचार प्रसार नहीं कर सकता, यह दुष्प्रचार है। हम प्रियंका गांधी के खिलाफ कार्रवाई की मांग चुनाव आयोग से कहते थे।
आज हम इलेक्शन कमीशन ऑफ India के सामने एक प्रतिनिधि मंडल के साथ हम मिले हैं कि 20 अक्टूबर को Congress की महासचिव प्रियंका गांधी जी ने एक एक स्टेटमेंट दिया भाषण के दौरान और उसने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन किया, आईपीसी के तहत अपराध किया, आरपी एक्ट का भी खुला उल्लंघन किया। तो हम इलेक्शन कमीशन ऑफ India को एक रिप्रेजेंटेशन हमने दिया है कि भाई क्या Priyanka Gandhi model code of conduct से भी ऊपर है क्या? किसी कानून को मानती या नहीं मानती है? एक ऐसा स्टेटमेंट जिसको वो खुद एडमिट करती है बोलते हुए,
मुझे पता नहीं ये सही है कि गलत।
सही है कि गलत, और उसके बावजूद भी वो बोलती है और बोलती जा रही है, उसके साथ रिलेट कर रही है सरकारी योजनाओं का। धार्मिक भावनाओं से आप झूठ नहीं फैला सकते, दुर्भावना नहीं फैला, वैसे तो धार्मिक भावना से प्रचार ही नहीं कर सकते, लेकिन झूठ भी और धार्मिक भावना भी। प्रधानमंत्री जी देवनारायण जी का जो मंदिर है मालासेरी डूंगरी, वहां जाते हैं कब? अट्ठाईस जनवरी 2023 को।
जनवरी
कब की घटना?
आठ महीने पुरानी।
आठ महीने पुरानी, और एकदम झूठ, क्योंकि जो, जो बाद में एक वीडियो जारी हुआ है पीएमओ से, आपने देखा भी है, मीडिया ने छापा भी है, आपने दिखाया भी है कि ये लिफाफे वाली बात झूठ है। इसके बावजूद भी देखिए, जानते हुए भी झूठ बोला है। इसलिए हम इलेक्शन कमीशन ऑफ India से दरखास्त करने आए हैं, क्या Priyanka Gandhi Vadra model code of conduct से भी ऊपर है, आईपीसी से भी ऊपर है, और आरपी एक्ट उससे भी ऊपर है क्या?
आयोग से करते हैं। ECI election commission of India पहुँच चुके थे ये प्रतिनिधिमंडल, वहाँ पर खूब जनता जुटी और पूछा भी कि आप लोगों की क्या शिकायत है। तो प्रियंका गांधी ने पीएम के नाम पर झूठ फैलाया। उन्होंने कहा कि 28 जनवरी को माला सिंह डूंगरी जाने की घटना का भी जिक्र किया। Narendra Modi गए थे माला सिंह डूंगरी। उन्होंने प्रियंका पर फेक News फैलाने का आरोप लगाया और कहा कि लिफाफा वाली बात झूठ बोला है, जिसके बारे में स्पष्टीकरण दे दिया गया है। तो देखिए, प्रधानमंत्री के लिए स्पष्टीकरण कर दिया गया था, उसके बावजूद प्रियंका गांधी ने यह आरोप लगाया था। आपको आगे बता दें,
20th October, which is just a few days ago, she said, I don't know if this is true or not. Now, the fact is, if she doesn't know whether it's true or not, she should not be talking about it. If she had cared to find out, and my take is that she knew that this was fake news, she would not have proceeded with it. But she deliberately picked on a piece of news which had already been declared fake in the public domain, reiterated it and tried to create problems. These problems relate to many things. Look, I go to a Gurdwara Sahib or you go to a temple, anything, हम चढ़ावा करवाते हैं कुछ, it's between me and the, it's my Lord, between you and the deity. It has nothing to do with what amount was put into a envelope or not put in. That was also proved to be false. So, I think the attempt here was, it was sinister. She is trying to rake up something which is non-existent, which is a fake piece of news, and she's putting it through religious sentiment into the political discourse at a time when the model code of conduct is operational. So I think at the very least, the Election Commission will look at into this very seriously, and any further steps it takes, whether it is issuing a notice or filing an FIR, those are decisions which will emanate from the Election Commission.
Arjun Ram Meghwal यहीं नहीं रुके, उन्होंने कहा जो प्रियंका गांधी हैं यूपी में जो रेप्स होते हैं वहां उनके घर पहुंच जाती हैं, राजस्थान में इतने रेप्स होते हैं, राजस्थान में ट्रैक्टर से एक व्यक्ति को कुचल दिया गया, कहाँ थी महासचिव, कहाँ थी Congress की महासचिव जो वहां पर वो नहीं पहुंची और केवल यहीं पहुंच कर रह गई जहां जहां उनके खिलाफ पार्टी जो है वो दमखम के साथ है, जैसे BJP उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में आपको याद होगा दर्शकों किस तरीके से प्रियंका गांधी ने बलात्कार जहां हुआ था, रेप्स कैपिटल राजस्थान खुद है, लेकिन यूपी पहुंचती हैं, यूपी में दिखाती है कि लड़की हूं लड़ सकती हूं, और यूपी में प्रियंका गांधी पहुंचती हैं तो वही कहा जा रहा है कि अपने प्रदेश ही क्यों नहीं पहुंचती हैं, राजस्थान जाते वक्त प्रियंका गांधी कहाँ चली जाती हैं, ये सारी बातें BJP कर रही थी। BJP ने और कड़ी टिप्पणी कर दी है। BJP ने कह दिया कि तुरंत कार्रवाई शुरू होनी चाहिए, सुनिश्चित किया जा सके किसी को भी झूठे, निंदात्मक, अपमानजनक बयान देकर फर्जी कथा बनाकर चुनाव प्रचार की अनुमति नहीं मिलनी चाहिए कि फर्जी आपने बना दी कहानी और अब आपने फर्जी कहानी बताकर चुनाव प्रचार प्रसार कर लिया और अब आपको पूरी छूट मिल सकती है। दर्शकों मैं आपको बता दूं, आचार संहिता की बात करें तो जल्द ही आचार संहिता लगने वाला है। अभी राजस्थान चुनाव जोरों पर है, राजस्थान में ही प्रियंका गांधी के खिलाफ ये बयान दर्ज हुआ है और ये शिकायत BJP ने की है। भाजपा ने कहा कि इसलिए आयोग से अनुरोध किया जा रहा है, आदर्श आचार संहिता के तहत नियमों का उल्लंघन देखकर यह कार्रवाई कराने की मांग कर रहे हैं। तो गलत बयान देकर देखिए प्रियंका गांधी फंस गई हैं। यहां वैसे भी गलत बयानबाजी से Rahul Gandhi फंसते नजर आ रहे हैं। मेघवाल और पुरी दोनों ने संवाददाताओं से कहा कि उन्होंने मौजूदा कानूनों के अनुसार अपराध किया है। तो देखिए अब यहाँ हरदीप सिंह पुरी और अर्जुन राम मेघवाल ये दोनों ने कहा कि प्रियंका गांधी ने मौजूदा कानूनों का अपराध किया है, यानी कि इन्होंने गलत बात की है, मौजूदा कानून के अनुसार ये पूरा अपराध है। आप धार्मिक प्रचार पर प्रचार नहीं कर सकते, धार्मिक आस्थाओं पर आप प्रचार नहीं कर सकते, व्यक्तिगत धार्मिक बातों का आपने उल्लेख किया प्रधानमंत्री का। आपको मैं ये भी बता दूं कि प्रधानमंत्री के लिए जो वीडियो दिखाया गया है वो भी BJP ने उसमें ऐड किया। BJP ने, भाजपा ने अपनी शिकायत में उनकी टिप्पणी का एक वीडियो भी शामिल कर लिया है कि ये देखिए प्रियंका गांधी ने किया है। जब प्रधानमंत्री जाते हैं मंदिर में तो प्रधानमंत्री जो है 21 रुपया ये मंदिर में चढ़ाते हैं, मंदिर के दान पात्र में चढ़ाते हैं। तो देखिए प्रियंका गांधी की झूठी बातें पता चल चुकी हैं और अब प्रियंका गांधी ने कह दिया था कि मैंने टीवी पर देखा, पता नहीं दावा सही है या नहीं है, जो मैंने आपको शुरू में बताया। तो भाजपा के लिए उन्होंने कहा कि भाजपा जनता को लिफाफे दिखाती है, लेकिन चुनाव के बाद उसमें कुछ नहीं मिलता। भाजपा ने अपनी शिकायत में उनकी टिप्पणी का ये वीडियो कर लिया शामिल। तो देखिए, एक स्ट्रांग रीजन है भाजपा के साथ कि भाजपा ने ये कहा कि हमारे पास तथ्य है। प्रियंका गांधी ने वीडियो में कहा है कि किस तरीके से भाजपा लिफाफे दिखाती है, लेकिन उसमें कुछ नहीं होता है। तो मेघवाल और पुरी ने दोनों ने इसकी शिकायत कर दी है और राजस्थान में 25 नवंबर को विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। प्रियंका गांधी कानून से ऊपर है, ये भी क्वेश्चन पूछे गए। और मेघवाल ने कहा कि Modi के दान से संबंधित दावा झूठ है और मीडिया ने भी इसे प्रमुखता दी है। उन्होंने कहा कि वह जनवरी में प्रधानमंत्री की मंदिर यात्रा के संबंध में अब भी झूठ दोहरा रही है। तो देखिए दर्शकों, बात यह है यहाँ पे साफ कि प्रियंका गांधी ने यहाँ पर झूठ दोहराया और उसी के तथ्यों के आधार पर यहाँ पर BJP की एक प्रतिनिधिमंडल वहां पहुंच चुकी चुनाव इलेक्शन इलेक्शन कमीशन में शिकायत करने के लिए। भाजपा ने कहा कि उनकी टिप्पणी भारतीय दंड संहिता और जन प्रतिनिधित्व कानून का उल्लंघन करती है, यानी आरपी एक्ट का, आरपी एक्ट और भारतीय दंड संहिता आईपीसी। तो आईपीसी के तहत अगर शिकायत हो गई तो देखिए बहुत फंसेंगी, बहुत मुश्किलों में फंसेंगी प्रियंका गांधी और हो सकता है कि इसका हर्जाना पूरी Congress पार्टी को भुगतना पड़े। वैसे भी देखिए सर पर चुनाव है, अब ये शुरुआत हो गई है, आरोप प्रत्यारोप का दौर चलने वाला है और इसी आरोप प्रत्यारोप के दौर पर प्रियंका गांधी Congress की महासचिव फंसती हुई नजर आ रही है। शिकायत हो चुकी है दर्ज, चुनाव आयोग क्या एक्शन लेता है हमारी नजर उस पर भी टिकी रहेगी। लेकिन फिलहाल आप बताइए क्या प्रियंका गांधी को इतना राइट होना चाहिए किसी के भी धार्मिक आस्थाओं का उल्लेख करके वो चुनाव प्रचार प्रसार करती नजर आई? जो भी आपकी राय हो जरूर कमेंट करें। शुक्रिया आपका।